Hello my dear students, welcome back to one more class. आज की इस क्लास में हम स्टडी करने वाले हैं क्लास टेंथ का चैप्टर वन का एक और एक्टिविटी, और वो है Activity 1.5। तो, अ, स्टूडेंट्स, इस एक्टिविटी में हम स्टडी करने वाले हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन। डीकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होती है ये मैं ऑलरेडी अपने कुछ वीडियोस में आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। यहाँ पर हम स्पेसिफिकली स्टडी करेंगे एक्टिविटी, और वो है 1.5। तो चलो देखते हैं कि इस एक्टिविटी में हमसे क्या बोला गया है और उसके आंसर्स जो है अभी हम फाइंड आउट करेंगे कि इसके आंसर्स क्या है और किस तरीके से हम इसको प्रॉपरली स्टडी कर सकते हैं। तो इसमें क्या कहा गया है, हमसे हमसे बोला गया है कि take 2 gram of ferrous sulphate crystals. तो यहाँ पर ये वर्ड यूज़ किया गया है ferrous sulphate crystals, ferrous sulphate crystals. Students, यहाँ पर जब हम क्रिस्टल्स की बात करते, फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स की बात करते, तो जब भी क्रिस्टल्स यहाँ पर रहेंगे वहाँ पर वाटर ऑफ मॉलिक्यूल भी रहते हैं, और इसीलिए इसका फॉर्मूला होता है F E S O four dot seven H two. और अगर आप NCERT में देखोगे तो NCERT में ये सिर्फ F E S O four दिया है। बट क्या होता है कि जब आप जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हो, यहाँ पे इस डायग्राम में, अ, जो है ये गर्ल, अ, यहाँ पर खड़ी है और वो क्या कर रही है, उसको हीट कर रही है। ठीक है, मैं ये डायग्राम भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। तो यहाँ पर देखो, जब फर्स्ट टाइम जब आप F E S O four को हीट करते हो तब उसमें से ये वाटर मॉलिक्यूल इवेपोरेट हो जाते हैं और यहाँ बचता है सिर्फ एफ ई एस ओ फोर। ठीक है, सो NCERT में भी एफ ई एस ओ फोर की ही रिएक्शन दी गई है, बट इन केस अगर कभी बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि एक्स के फॉर्म में और हमसे बोला गया कि फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स का फॉर्मूला लिखो, तो हमेशा याद रखना फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स का फॉर्मूला यही होता है, राइट। अब देखो, अब इन्होंने क्या कहा कि take 2 gram of ferrous sulphate crystals in a dry boiling test tube. तो अभी हमने क्या किया, एक टेस्ट ट्यूब ले ली और उस टेस्ट ट्यूब में फेरस सल्फेट के क्रिस्टल ले लिए। फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स लेने के बाद में हमने उसको हीट कर दिया। अब जब आप इसको हीट करोगे तब हमें क्या पता चलता है, यहाँ पर देख सकते हो आप, इसमें से कुछ गैसेस निकल रही है। आप यहाँ पर ध्यान से देखो, ये मैं एरिया थोड़ा सा ये कर देती हूँ हाईलाइट। यहाँ पर देखो ये है ना, कुछ गैसेस निकल रही है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ है कि जब भी आप इसको हीट करोगे, जब भी फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स को हीट करोगे तब वहाँ पर कोई गैसेस निकलती है और वो गैसेस होती है एस ओ टू और साथ में एस ओ थ्री, जिसको सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड भी कहा जाता है। और ये गैस, दोनों गैसेस की स्मेल जो होती है वो होती है लाइक अ बर्निंग सल्फर। अब बहुत सारे बच्चों को बर्निंग सल्फर मतलब क्या होता है वो स्मेल समझ में नहीं आती है। तो बर्निंग सल्फर की मतलब स्मेल कैसी होती है कि आप मान के चलो कि गरम तवे पे अगर आपने शुगर के 2-3 क्रिस्टल्स डाल दिए, ठीक है, जैसे ही चीनी के 2-3 क्रिस्टल्स आप डालोगे तो उसमें वो चीनी जलने की बदबू आती है। एक्चुअल में that one is smells like a burning.
Burning sulphur, right, burning sulphur की स्मेल होती है वो। अब देखो F E S O four जो कि क्या होता है, इसका कलर क्या होता है, देखो बेटा कलर भी याद रखना बहुत ज़रूरी है इसका। इसका कलर जो होता है वो होता है लाइट ग्रीन इन कलर। कैसा होता है ये? लाइट ग्रीन इन कलर होता है, जिसको हीट करने के बाद में ये कन्वर्ट होता है F E two O three और साथ में ही ये गैसेस भी इवॉल्व होती है। गैसेस को शो करने के लिए हम इस तरीके से एरो दिखाते हैं। इसका नेम क्या होता है? इसका नेम जो होता है वो होता है फेरिक ऑक्साइड। ये फेरिक ऑक्साइड होता है। आप जब इसको बैलेंस करने जाओगे तो मैं सिर्फ यहाँ टू लिखूंगी और फिर ये बाकी रिएक्शन, पूरी रिएक्शन बैलेंस हो जाएगी। ओके, अब देखो यहाँ पर जब हम, अ, देख रहे हैं इस रिएक्शन को प्रॉपरली, तब देखो, तब देखो ज़रा यहाँ पर हमसे बोला कि ये तो रिएक्शन है, एग्जाम में बहुत बार रिएक्शन लिखने के लिए आती है। अब आते हैं हम इस डायग्राम की तरफ। इस डायग्राम में क्या बोला गया है आप ध्यान से देखो, wafting gas gently towards the nose. मत, इसका मतलब होता है कि जब भी किसी टेस्ट ट्यूब में से कोई गैस अगर निकल रही है तो उसको डायरेक्ट हमें उसमें स्मेल करके कभी भी नहीं देखना चाहिए। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें हाथों से उन गैस को अपनी तरफ खींचना चाहिए और उस प्रोसेस को कहा जाता है वेफ्टिंग, राइट। हम कभी भी डायरेक्टली अपने, अ, हमारा नाक उस टेस्ट ट्यूब के पास नहीं ले जाते, तो जबकि हम वेपर्स को हम अपनी तरफ लाते हैं हाथ की मदद से, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या कहा है कि do not point the mouth of boiling test tube at your neighbours और योरसेल्फ। इनका कहना है कि ये गैसेस जो यहाँ से निकल रही है ये बहुत बार हमारे लिए, अ, हार्मफुल भी हो सकती है, इसीलिए कभी भी इसका पॉइंट जो है अपने फ्रेंड्स की तरफ या खुद के तरफ भी नहीं करना चाहिए, ठीक है। इसे हम बॉइलिंग टेस्ट ट्यूब कहते हैं। इसके अंदर जो है फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स है, इसको हम बर्नर कहते हैं और ये रिएक्शन हम लेबोरेटरी में ही कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर हमें फेरिक, अ, सल्फेट आराम से मिल जाएगा। अब देखो, अब हमने यहाँ पर ये कहा है कि ये लाइट ग्रीन इन कलर होता है, फेरिक ऑक्साइड का कलर होता है ब्राउन। फेरिक ऑक्साइड का कलर क्या होता है, ब्राउन। चलो अब देखते हैं हमारे <coughs> यहाँ पर क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखो सबसे पहले तो हमसे ये बोला गया है कि take about two gram of ferrous sulphate crystals, हमने ले लिया। Note the colour of ferrous sulphate crystals, तो हमने कहा कि इसका कलर क्या होता है, लाइट ग्रीन होता है। फिर हमसे कहा गया heat the boiling test tube over the flame of a burner और spirit lamp as shown in the figure. तो फिगर में जिस तरीके से कहा गया है उस तरीके से हम उसको हीट कर सकते हैं। अब हमसे बोला गया observe the colour of crystals after heating. तो आफ्टर हीटिंग हमें जो कलर मिल रहा है क्रिस्टल्स का वो है ब्राउन कलर, राइट। कौन सा कलर मिल रहा है हमें, ब्राउन कलर मिल रहा है। और इसीलिए हम कहेंगे कि यहाँ पर जो आंसर जो रहेगा इसके लिए स्पेशली यहाँ पर क्या आएगा आंसर, ब्राउन कलर हमें यहाँ पर मिल रहा है। और यहाँ पर हमने क्या कहा, colour of ferrous sulphate crystals क्या हो जाएगा, ग्रीन।
राइट। सो इस तरीके से हम इस एक्टिविटी को स्टडी कर सकते हैं। स्टूडेंट, आप अगर प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स देखोगे तो प्रीवियस ईयर के पेपर में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है in the form of X and Y. तो आप इतने ही, और इसके ऊपर और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता है। तो आप इन सभी रिएक्शन को अच्छे से लिख के प्रैक्टिस कीजिए, साथ में इसके कलर भी याद रखिए और इसका नाम भी याद रखना है। तो ये activity 1.5 one of the very important activity of chapter 1। तो आई होप आज की क्लास में मैंने आपको जो भी पढ़ाया है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया है। Thank you students and have a good day ahead.